एक बहुत कॉमन सवाल है, अगर कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है तो Dudh Pi Sakte Hain या नहीं पी सकते? बहुत लोगों ने ये सवाल पूछा है, बहुत सारे कमेंट्स आते रहते हैं, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है कि कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है तो दूध पीना चाहिए या नहीं पीना चाहिए। तो आज के वीडियो में ये सारा चीज़ आपका क्लियर कर दूंगा। Namaskar Dosto, मेरा नाम डॉक्टर अनुपम घोष है, मैं एक Diabetes Coach हूँ और एक Fitness Nutrition Specialist। तो काफ़ी लोग तो दूध पीना चाहते हैं लेकिन डर के मारे दूध नहीं पीते हैं, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है और दूध के ऊपर आपको बहुत सारे यूट्यूब वीडियोस मिल जाएंगे जहाँ पे ये कहा जाता है कि दूध तो जहर है, दूध तो बिल्कुल नहीं पीना चाहिए और अगर कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है तो बिल्कुल भी नहीं पीना चाहिए। तो आज अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेंगे, जब तक पूरा वीडियो नहीं देखेंगे तब तक आपका ये कन्फ्यूजन दूर नहीं हो सकता है और आपके मन में ये शंका हमेशा रहेगा। तो वीडियो को पूरा देखना ज़रूरी है। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा दो ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो सबसे पहले न्यूट्रिशनल फैक्ट्स जान लेते हैं दूध का। दूध एक कंप्लीट पैकेज है। दूध में आपको protein, fat, carbohydrate, vitamins, minerals सारे चीज़ मिल जाते हैं। हाँ, इसमें फाइबर नहीं होता है, फाइबर की कमी होती है, लेकिन कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन तीनों चीज़ लगभग लगभग सेम मात्रा में मिल जाता है। साथ ही साथ इसकी ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत कम है, जिसकी वजह से अगर किसी को शुगर है तो वो शुगर को नहीं बढ़ाता है, ठीक है। लेकिन ग्लाइसेमिक इंडेक्स सब कुछ नहीं होता है। ग्लाइसेमिक लोड पे फोकस करना है तो दूध के साथ अगर आप एक्सेस कार्बोहाइड्रेट लेंगे तो ग्लाइसेमिक लोड बढ़ जाएगा और फिर आपकी शुगर बढ़ाएगा। लेकिन दूध पीने से शुगर नहीं बढ़ता है। तो फिर दूध को जहर क्यों मानते हैं, दूध पीने से मना क्यों करते हैं? वो इसीलिए क्योंकि दूध में कोलेस्ट्रॉल होता है, दूध में फैट काफ़ी होता है और जो फैट होता है वो सैचुरेटेड फैट होता है। लेकिन आप लोग को जानना बहुत ज़रूरी है कि सैचुरेटेड फैट खाने से हार्ट की प्रॉब्लम नहीं होता है। मैंने बहुत सारे वीडियोस में आप लोग को बताया है, बहुत सारे स्टडीज़ हैं हमारे पास, लेकिन वो स्टडीज़ जो है आप लोग को कोई डॉक्टर बताता नहीं है। 2020 में भी एक स्टडी किया गया था जहाँ पे ये देखा गया था कि सैचुरेटेड फैट से हार्ट अटैक नहीं होता है। सैचुरेटेड फैट का और हार्ट अटैक का या हार्ट प्रॉब्लम्स का कोई लेना देना नहीं है, लेकिन फिर भी लोग सैचुरेटेड फैट से घबराते रहते हैं। सैचुरेटेड फैट अगर आप खाएंगे, फैट ज़्यादा खाएंगे तो आपकी कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ता है। मैंने बहुत सारे वीडियो में आप लोग को बताया है कि कोलेस्ट्रॉल आपका तभी बढ़ता है, ट्राइग्लिसराइड आपका तभी बढ़ता है जब आप एक्सेस कार्बोहाइड्रेट खाते हैं। आज तक किसी डॉक्टर को सुना है आपने कि कार्बोहाइड्रेट कम करो? आज तक किसी न्यूट्रिशनिस्ट को सुना है कि कार्बोहाइड्रेट कम करो? ज़्यादातर लोग आपको कहते हैं कि मीठा कम कर दो, चीनी मत खाना, डेजर्ट मत खाना, केक मत खाना, ये सब मैदा मत खाना, लेकिन कार्बोहाइड्रेट के बारे में कोई नहीं बात करता है। जब तक आप कार्बोहाइड्रेट कम नहीं करेंगे कोलेस्ट्रॉल कम नहीं हो सकता है आपका। तो Doodh Se Cholesterol नहीं बढ़ता है, हालांकि दूध में कोलेस्ट्रॉल होता है, फैट होता है, सैचुरेटेड फैट होता है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन उससे आपकी कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ेगा, उससे आपकी हार्ट अटैक नहीं होता है। तो दूध पीजिए। अब सवाल यह है कि कौन सा दूध पिए, फैट फ्री पिए या टोन्ड मिल्क जो आजकल आता है, डबल टोन्ड आता है, स्किम्ड मिल्क आता है। आप लोग को फैट फ्री दूध नहीं पीना है, स्किम्ड मिल्क नहीं पीना है, डबल टोन टोन्ड मिल्क नहीं पीना है, क्योंकि उससे फैट निकाल दिया जाता है। जब फैट निकाल दिया जाता है तो उसमें से थोड़ा बहुत प्रोटीन भी निकल जाता है, तो बचता क्या है, सिर्फ कार्बोहाइड्रेट। तो वो दूध आपके लिए ज़्यादा जहर है, बेकार है। स्किम्ड मिल्क, डबल टोन्ड वो जहर है। जहर जो नहीं है वो है full fat milk. Full fat milk आप लोग को पीना चाहिए और उसकी जो मलाई है वो पीना चाहिए, क्योंकि उसमें सैचुरेटेड फैट होता है। सैचुरेटेड फैट आपके हार्ट के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये उल्टा है, ठीक है। आप दूध पीजिए, दूध में आपको कैल्शियम मिल जाता है, वो दूध में आपको और भी विटामिन एंड मिनरल्स मिल जाते हैं। जो वेजिटेरियन लोग होते हैं, ये एक अच्छा प्रोटीन का सोर्स होता है, तो अच्छा खासा प्रोटीन मिल जाता है। सौ एम एल में आपको तकरीबन तकरीबन आपको चार ग्राम के आसपास आपको प्रोटीन मिल जाएगा। तो प्रोटीन का एक अच्छा सोर्स है। तो दूध पीजिए, फुल फैट पीना ज़रूरी है। कितना दूध आप पी सकते हैं एक दिन में? मैं रिकमेंड करता हूँ दो सौ एम एल, ढाई सौ एम एल से ज़्यादा ना पिए, यानी कि एक ग्लास दूध आप पी सकते हैं। दूध में केसिन प्रोटीन होता है, वे प्रोटीन होता है। केसिन प्रोटीन अस्सी प्रतिशत जो है वो केसिन प्रोटीन होता है, वे प्रोटीन जो है वो बीस प्रतिशत होता है। केसिन प्रोटीन और वे प्रोटीन दोनों ही आपके शरीर के लिए ज़रूरी है। आपके हार्ट को बचाता है, आपके हार्ट को, अ, प्रिवेंट करता है, क्योंकि प्रोटीन आपके शरीर के लिए बहुत ज़रूरी है, मसल मास के लिए बहुत ज़रूरी है, ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ इसमें कैल्शियम, फास्फोरस भी होता है, जो कि आपकी हड्डियों के लिए बहुत ज़रूरी है, आपकी हड्डी मजबूत करता है। आजकल तो दूध जो है फोर्टिफाइड विटामिन डी का भी, आ, आता है, फोर्टिफाइड विट-, विद विटामिन डी। तो काफ़ी लोगों को विटामिन डी की डेफिशिएंसी होती है, तो अगर आप फोर्टिफाइड विटामिन डी पीते हैं तो आपको थोड़ा बहुत विटामिन डी भी मिल जाएगा, क्योंकि विटामिन डी, अ, दूसरे खाने में बहुत कम मिलता है। काफ़ी लोग आपको कहेंगे कि इसमें एक तरह का प्रोटीन होता है, रूमिनेंट प्रोटीन, ठीक है, रूमिनेंट प्रोटीन होता है, बिल्कुल होता है। और लोग ये कहता है कि इसकी वजह से आपको दिक्कत होती है। ये ह्यूमन के लिए नहीं है, ये जो गाय के बच्चे हैं उनके लिए ये सही है। और अगर आप ये दूध पीते हैं तो जो रूमिनेंट प्रोटीन होता है वो आपके शरीर के लिए ख़राब है, लेकिन ऐसा कोई स्टडीज़ नहीं है। इनफैक्ट स्टडीज़ ऐसे हैं जहाँ पे ये देखा गया है कि जो रूमिनेंट प्रोटीन होता है उससे आपके हार्ट को कोई प्रॉब्लम नहीं होता, आपके हेल्थ को कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो आप लोग तक सही इन्फॉर्मेशन कोई नहीं पहुंचा रहा है, गलत इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचा रहा है या आधा अधूरा इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाया जा रहा है, जिसकी वजह से लोग इतनी ज़्यादा भयभीत हो गए हैं दूध के प्रति। दूध पीजिए, दूध से कोई प्रॉब्लम नहीं है। गांव देहात में सारे लोग दूध पीते हैं, बहुत हट्टे कट्टे रहता है, हेल्दी रहता है। वो इसीलिए क्योंकि दूध एक कंप्लीट फूड माना जाता है, इसमें आपको विटामिन, मिनरल्स, प्रोटीन, फैट सब मिल जाते हैं, ठीक है। लेकिन एक्सेस कुछ भी सही नहीं होता है, तो अगर आप एक्सेस खाएंगे तो आपको दिक्कत होगा, एक्सेस पिएंगे तो दिक्कत होगा। तो इसलिए मैंने आपको बताया एक गिलास तक आप रोज़ाना पी सकते हैं। दूध किसको नहीं पीना चाहिए? दूध उनको नहीं पीना चाहिए जिनको लैक्टोज इंटॉलरेंस है। लैक्टोज इंटॉलरेंस का मतलब होता है लैक्टेज एक हार्मोन होता है जो जिस जो कार्बोहाइड्रेट लैक्टोज होता है उसको ब्रेक डाउन करने में मदद करता है। तो जिसमें भी लैक्टोज इंटॉलरेंस होगा, लैक्टोज की डेफिशिएंसी होगा, तो उन लोगों को नहीं पीना चाहिए। वो लोग अगर दूध पियेंगे तो उनको गैस हो जाएगा, डायरिया हो सकता है, अन पेन हो सकता है, ठीक है। तो अगर आपको लैक्टोज इंटॉलरेंस है दूध बिल्कुल भी मत पीजिए, आपके लिए दूध ठीक नहीं है। लेकिन जिसको लैक्टोज इंटॉलरेंस नहीं है वो दूध पी सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस वीडियो को शेयर करना बहुत ज़रूरी है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि अगर आप वीडियो को शेयर नहीं करेंगे तो लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचेगा नहीं और लोग दूध पीना छोड़ रहे हैं। दूध पीने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक बार फिर से समझा देता हूँ कौन सा दूध पीना है। फुल फैट मिल्क जो है वो पीना है, एक गिलास तक ढाई सौ एम एल तक आप पी सकते हैं। लैक्टोज इंटॉलरेंस है तो आपको नहीं पीना है। कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ा हुआ है तो भी आप दूध पी सकते हैं। दूध पीने से उल्टा कोलेस्ट्रॉल कम होता है, तो दूध ज़रूर पीजिए। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है, फिर भी आपको लगता है कि आपको समझ में नहीं आ रहा, आप मेरे से one-to-one सवाल जवाब करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। आप DIAAFIT app को download करिए, DIAAFIT app Google Play Store से download करिए और DIABETES DARBAR में जुड़िए। DIABETES DARBAR हर मंगलवार को रात को नौ बजे लगता है। आप वहाँ पे जुड़ के मेरे साथ one-to-one सवाल जवाब कर सकते हैं। तो इस वीडियो को शेयर करते रहिए ताकि सारे लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचे, और उम्मीद करता हूं इस वीडियो से भी आपने कुछ ना कुछ अच्छा सीखा होगा। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।